ये करीबन सभी प्रोग्रेसिव लोगों में ये मान्यता रही है, कई सालों से मान्यता रही है कि अगर अंधविश्वास दूर करने हैं तो सही मायने में भगवान के और धर्म के खिलाफ बोलना ही पड़ेगा। और इसीलिए rationalist एसोसिएशन जैसे संगठन में या फिर मानवीय नास्तिक मंच में जो नागपुर में था, वे संगठन की शर्त थी कि जो भगवान को मानते हैं, धर्म को मानते हैं, उनको उस संगठन में प्रवेश नहीं मिलेगा। अब जब मैंने ये काम शुरू किया 1982 में, तब मैं इन लोगों के साथ में जुड़ा ही हुआ था। मैं इनकी भूमिका जानता था, लेकिन वो मुझे पटती नहीं थी, जचती नहीं थी। उसके पीछे के दो कारण थे। पहला कारण ये था कि मेरा psychology का बहुत अच्छा अभ्यास था। psychology का कभी यूनिवर्सिटी में मैं स्टूडेंट नहीं रहा, क्योंकि मैं एक छोटे गांव से हूँ, वर्धा जैसे गांव में जहां psychology सब्जेक्ट ही नहीं था। होता तो मैं डेफिनेटली लेता, लेकिन मेरा इंटरेस्ट होने के कारण मैं बहुत psychology के बारे में अभ्यास करता था, पढ़ता था, और मैं जानता था कि अंधविश्वास दूर करने की प्रक्रिया इस ढंग से हो नहीं सकती है। हमेशा बदलाव की प्रक्रिया स्लो होती है, one step at a time इस ढंग से ही होती है। और दूसरी बात, महाराष्ट्र की संत परंपरा मुझे मालूम थी। ये महाराष्ट्र की जो संत परंपरा है, संत ज्ञानेश्वर, संत नामदेव से लेकर तो अब बिल्कुल तुकड़ोजी महाराज और गाड़गे महाराज तक के, ये वारकरी संप्रदाय की परंपरा मानी जाती है। ये वारकरी संप्रदाय के संतों ने महाराष्ट्र में बड़े पैमाने पर अंधविश्वास दूर करने का काम किया था। और मैं नागपुर का, विदर्भ का, विदर्भ में ही ये दो बड़े संत हो चुके थे, एक तुकड़ोजी महाराज और दूसरे गाड़गे महाराज, और अभी अभी हो चुके थे। तुकड़ोजी महाराज से तो मैं मिला भी था, उनसे बातचीत भी की थी, मेरे पिताजी के वो अच्छे मित्र भी थे, तो इसलिए इन संतों का काम मैं जानता था। और इन संतों ने भगवान का नाम लेकर, धर्म का नाम लेकर लोगों का अंधविश्वास दूर करने का काम बड़े पैमाने पर किया है, ये भी मैं जानता था। उनके पहले के संतों ने भी 700 सालों से ये काम किया, ये जानता था। अब उसकी जो भी अच्छाइयाँ बुराइयां हैं कि आगे चलकर इन संतों के बारे में लोगों ने उन्हीं के साथ में चमत्कार जोड़ दिए, उनके साथ में दैवी चमत्कारों का वो हिस्सा थे, इस ढंग से बातें फैलाई गई, जबकि वे अंधविश्वास विरोधी थे, चमत्कार विरोधी थे। ये भी मुझे जानने के लिए अवसर मिला। तो इसलिए कीर्तन परंपरा का हम उपयोग नहीं करेंगे, भाषण परंपरा से ही जाएंगे, लेकिन संतों की भाषा का उपयोग करेंगे, ऐसा हमने तय किया। इसलिए मेरे संगठन ने ये भूमिका ली की आमचा देवाधर्माला विरोध नाही, पण देवाधर्माच्या नावावर सर्वसामान्य माणसांचं जे शोषण होतं त्याच्या विरुद्ध ही चळवळ आहे। हमारा भगवान और धर्म को विरोध नहीं है, उसके खिलाफ हम नहीं हैं, लेकिन धर्म और भगवान के नाम पर जो आम जनता का शोषण होता है उसके खिलाफ ये मूवमेंट है, ऐसा मानकर हमने इस संगठन की शुरुआत की। इसके पीछे का बेसिक कारण था कि लोग धीरे-धीरे बदलते हैं। लोग अंधविश्वासी क्यों होते हैं? मैंने अभी अंधविश्वास के बारे में कहा। अंधविश्वास यानी क्या है, इसकी व्याख्या क्या है कि आज हमें नॉलेज उपलब्ध है कि ये बात झूठी है। ये नॉलेज उपलब्ध होने के बाद भी हम उस झूठी बात को पकड़ कर रहते हैं क्योंकि हम पर उस ढंग के संस्कार हुए हैं, उसको हम कहते हैं अंधविश्वास। हमें पता चलता है आज के दुनिया में कि ये बात झूठी है, चल सकता है, इसके बावजूद हम पर बचपन से जो संस्कार हुए हैं इस कारण हम उस बात को हम पकड़ कर रहते हैं, इसको हम अंधविश्वास कहते हैं। तो ये अंधविश्वास हम पर संस्कारों के कारण होते हैं, ये कोई केवल भगवान के कारण नहीं होते, केवल धर्म के कारण नहीं होते हैं। वो धर्म का एक हिस्सा हो सकता है, भगवान की कल्पना का एक हिस्सा हो सकता है, लेकिन उसमें दोनों चीजें हैं। जैसे भगवान की कल्पना में भगवान निर्गुण निराकार होता है, स्वामी विवेकानंद जैसे व्यक्ति कहते हैं कि भगवान आपको मदद भी नहीं करता, आपका नुकसान भी नहीं करता है। तो ये भी भगवान की एक परंपरा हमारे देश में रही है। संतों ने भी भगवान की कल्पना सुधारने के लिए ही प्रयास किया है। गाड़गे महाराज से लेकर सब लोग इसी ढंग से लोगों का प्रबोधन करते थे। तो इसलिए हम भगवान के और भ-, धर्म के खिलाफ नहीं बोलेंगे, लेकिन धर्म का और भगवान का नाम लेकर जो लोग शोषण करते हैं, ठगते हैं, उन ठगों के विरुद्ध, उस शोषण के विरुद्ध ये हमारी मूवमेंट है, ऐसा मानकर हमने इस संगठन की शुरुआत की। शुरुआत के दिनों में मैं पहली व्यक्ति ऐसा होने के कारण, इस ढंग की भूमिका लेकर काम करने वाला होने के कारण, जो लोग महाराष्ट्र में अपने आप को बहुत प्रोग्रेसिव मानते हैं और प्रोग्रेसिव मूवमेंट्स महाराष्ट्र में बड़ी तगड़ी है, तो वे हमेशा मुझे कहने लगते लग जाते हैं कि भाई क्या ये आप कर रहे हो, इससे तो कभी अंधविश्वास दूर नहीं होगा। तब मैं उनके सामने सवाल खड़ा करता था, मैं डर के बारे में ऐसा बोल रहा हूँ क्या, ये भूमिका ले रहा हूँ क्या? वे फिर कहते थे नहीं हम जानते हैं आप बहुत निडर हो, किसी चीज को डरते नहीं। फिर मुझ पर विश्वास रखिए, मुझे नॉलेज कम है ऐसा आपको लगता है क्या? बोले नहीं, नॉलेज की भी आपकी कमी नहीं है। फिर मुझ पर विश्वास रखिए, मैं साइकोलॉजिकल प्रोसेस को बहुत अच्छे ढंग से जानता हूँ, मुझे मेरे ढंग से काम करने दीजिए, आप मेरे साथ आइए, मुझे मदद कीजिए।
लोगों ने, पुरोगामी क्षेत्र के मेरे सभी मित्रों ने मेरी ये शर्त मानी। उनको मान्य न होने के बावजूद वो मुझे समर्थन करते रहे, मेरे काम का समर्थन करते रहे और धीरे धीरे लोग बदलते गए। अब वो कोई ऑब्जेक्शन भी इसके बारे में उठाते नहीं। इसीलिए ये मूवमेंट इतनी बड़ी बन पाई, इतने बड़े पैमाने पर इसमें नए नए लड़के लड़कियां शामिल होते रहे। एक युवकों की एक बहुत बड़ी मूवमेंट महाराष्ट्र में बन पाई। महाराष्ट्र के बाहर भी बड़े पैमाने पर हम जनजागरण कर पाए और इतने बड़े पैमाने पर बाबाओं का, मांत्रिकों का, देवी शरीर में लाने वाले लोगों का हम पर्दाफाश कर सके, उनका भांडाफोड़ कर सके, उनको सही मायने में एक्सपोज कर सके, ये संभव हो सका। ये मेरे भूमिका का सबसे बड़ा सामर्थ्य है। इसीलिए इतने बड़े पैमाने पर लोग इस संगठन में, इस मूवमेंट में शामिल हो पाए। और ये भूमिका केवल महाराष्ट्र के व्यक्ति को ही सूझ सकती है, क्योंकि महाराष्ट्र में संतों की इस ढंग की परंपरा रही है। इसलिए बाकी लोगों को ये भूमिका सूझी नहीं और उन्होंने इस ढंग से काम शुरू नहीं किया, इसलिए मैं उनको दोष नहीं देता हूँ। मेरा psychology का खुद का अभ्यास और मेरे सामने ये संत परंपरा का आदर्श, इस कारण इस ढंग की भूमिका लेने के लिए मैं बाध्य हो सका या फिर इस ढंग की भूमिका मैं ले सका, ऐसा मैं कहूँगा। और वो भूमिका बहुत अच्छी साबित हुई, लोग भी बड़े पैमाने पर बदल पाए, बड़े पैमाने पर इस संगठन के साथ में और काम के साथ में जुड़ पाए। इसीलिए आज मैं इतने सालों में कह सकता हूँ कि लाखों लोग मेरे संगठन के जरिए, मेरे काम के जरिए बदल पाए हैं।